Question number five, in the adjoining figure B M perpendicular, ये देखिएगा बी एम ये वाला परपेंडिकुलर है AC के और DN perpendicular है AC के, ये दोनों परपेंडिकुलर है। Prove that AC bisect BD, AC bisect BD, ये आपको प्रूव करना है। ये हमारे पास ये और ये बराबर दिया हुआ है, ये और ये बराबर दिया हुआ है, तो ये हमारे पास 90 डिग्री हो जा रहा है, इधर से ये 90 डिग्री हो जा रहा है, ये वाला एंगल ये वाला भी एंगल बराबर हो जाएगा। चलिए तो यहाँ लेते हैं सॉल्यूशन। यहाँ पर आप ए ए एस प्रॉपर्टी यूज कर सकते, तो ले लेते हैं in a triangle, in a triangle ये वाला, यहाँ पर ये वाला डी, डी ओ एन डॉन हो जाएगा, D O N and and triangle, ये वाला इधर से डी ओ एन लिया तो बी, यहाँ पे ये वाला बी ओ एम, ये वाला बॉम्ब हो जाएगा। देखिए डॉन और बॉम्ब दो हमारे पास ट्रायंगल हो जाएगा, बी ओ एम ऐसे ले लेते हैं। तो यहाँ पे लिखते हैं ये हमारे पास ये दोनों आ, ये है, तो इसमें सबसे पहले लेते हैं क्या चीज़ हमारे पास दिया हुआ है ये वाला, इसको हम ले लेते हैं D N equal to B M, ये दिया हुआ है B M equal to D N. तो यहाँ पे हम उल्टा करके लिखेंगे, चूंकि हमने पहले डी ओ एन ले रखा है तो इसको हम उल्टा ले लेंगे, यहाँ पे D N equal to B M ऐसे ले लेंगे। ये हमारे पास कैसे पता चला, गिवन है, ये हमारे पास गिवन है। इसके बाद यहाँ पे ले लेंगे ये वाला एंगल, यहाँ पे D N O angle D N O equal to हो जाएगा इधर से B M O, angle B M O यहाँ पे कैसे हो जाएगा, इच हो जाएगा, इच 90 डिग्री, ये दोनों हो जाएगा हमारे पास 90 डिग्री। अब यहाँ पे देखिएगा वर्टिकली अपोजिट एंगल्स ये बराबर है हमारे पास, एंगल ये वाला D O N angle D O N equal to angle B O M, ये लिख सकते हैं, ये वर्टिकली अपोजिट एंगल। अगर आप इतना ही करके आप करेंगे तो आपको यहाँ पे लिख देना होगा क्या चीज, ए ए ए एस लेना पड़ेगा। तो सो ट्रायंगल यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी ओ एन कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा ट्रायंगल बी ओ एम, कैसे, यहाँ पे हो जाएगा ए ए एस कॉन्ग्रुएंसी से। अब यहाँ पे आगे लिखेंगे क्या हो जाएगा, ये वाला D O D O equal to B O, कैसे, यहाँ पे सी पी सी टी से। जब ये वाला चीज ऐसे हो जाएगा तो हम यहाँ पे अब आगे कह, क्या कह सकते हैं, आगे हम कह सकते हैं क्या चीज कि यहाँ पे A C bisect, A C bisect, so A C bisect bisect B D.